नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी अड़ा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिए हमें आल्सो वैरिफाइड एडुकेटर अनकैडमी तो आप मुझे अनकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं, आप अनकैडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहाँ पे हीमन्त मिसर देखिए अभी तक आप लोग ने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से सब्सक्राइब बेटन पर क्लिक करके बेल आइकन को दबा दे, साथ में अगर इसके बाद भी आपको नोटिफिकेशन नहीं मिला तो कोई भी हमारे दो से तीन वीडियो आप पूरा देखें और उसे लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें, ज्यादा से ज्यादा पूरा देखें, तीन लाइक और कमेंट करें और पूरा देखें, बस आप इतना कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलने लगेगा, और हमारा ये टेलिग्राम ग्रूप है, इस सबी लोग को पता हो देखे question है पांच वर्स के पस्चाथ एक पिता की आयो उसके पुत्र के आयो को तीन गुणी हो जाती है तो पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं पिता पुत्र पिता की आयू 3 गुनी हो जाती पूतर की आयू की तो माल लेते हैं पूतर की आयू 1 साल है तो पिता कितनी हो गई? 3 साल और कितने टाइम बाद 5 वर्स पश्चात इसको बहुत क्लियर मेंसन कीजेगा इसको याद रखिएगा ठिक है? जबकि 5 वर्स पूरो उसकी आयू अपने पुत्र की आयू से 7 गुना थी कब 5 वर्स पूरो 5 वर्स पहले किसकी आयू पिता की आयू अपने पुत्र की आयू की कितनी 7 गुना थी तो माना पुत्र की आयू 1 तो पिता की कितनी हो गई 7 इतना लिखने के बाद देखे आपको क्या करना है next step क्या करना है आपको इन दोनों का difference find करना है कितना है दो और इसका difference कितना है 6 जब आपको difference पता चल जाए तो आपको cross multiplication कर देना है इस दो का इस 7 में करना है और इस 1 में करना है छे का जो है इस 3 में करना है और इस 1 में करना ह तो नया क्या बनेगा देखे यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पिता और यहाँ पर पत्र तो जब 6 गुड़े 3 करेंगे कितना आ जाएगा 18 और 6 गुड़े 1 6 आ जाएगा आपका और 2 गुड़े 7 करेंगे तो 14 आ जाएगा और 2 गुड़े 1 कितना जाएगा 2 अब ये इनके बीच का जो लिखे है आप 5 वर्स पश्चात और 5 वर्स पूर तो इनके बीच का डिफरेंस कितना है? ये आप हमको बता सकते हैं क्या, इनके बीच कितना difference है, 10 साल का है, तोकि अगर यहाँ पे 0 है, तो यह 5 वर्स पहले, यह 5 वर्स बार, total difference कितना है, 10 साल, इन दोनों के बीच कितना difference है, 4 साल, और इसके बीच कितना difference है, 4 साल, देखें, multiply करने के बाद, हमेशा ये दोनों difference आपका same आएगा इस बात को आप याद रखिएगा अब यहाँ पर दिखे एक problem क्या हो रही है यहाँ पर कितना difference आ रहा है 10 यहाँ पर आ रहा है चार तो यह बता रहा है कि चार की value है चार बराबर 10 है चार बराबर हमारा कितना है 10 है तो यह कितने गुड़े पर आप बता सकते हैं चार गुड़े अगर हम धाई कर दें तो 10 आज बिलकुल आ जाएगा तो चुकि हम इसमें चार का धाई में गुड़ा कर रहे हैं इसलिए अब हम सब में धाई का गुड़ा कर द देखे 6 into 2.5 करेंगे तुम्हारी value कितने आगे 6 गोड़े 2.5 देखे 15 आजाएगी और इसी तरह 2 में जब 2.5 का गोड़ा करेंगे तो कितना आजाएगा पांच आजाएगा यहां पर 18 गोड़े 2.5 करेंगे कितना जाएगा 18 दुना 36 और इसमें 9 और जोर देंगे 45 आजाएग और यह क्या था यह पांच वर्स आपका जो उपर था क्या था पांच वर्स पस्चाट और नीचे क्या था पांच वर्स अब यह आपकी actual उम्र आ गए पूछा क्या है पिता की वर्तमान उम्र क्या है तो वर्तमान उम्र पूछा है पांच वर्स पूर कितनी थी 35 तो वर्तम यह करना है इस method को आप 2-3 बार लगाएंगे तो आपके सारे question clear हो जाएंगे देखिए यह method उन्ही question पर I.U. के काम करेगा जिसका आपको ratio पता है या आप ratio बना सकते हैं इस बात को जरूर याद रखेगा next question देखते हैं देखिए इसको आपको x मान के लगाना पड़ेगा यह यह 1x हो जाएगा और यह 2x हो जाएगा अब तो दूग गुना हो गया अब तीन वर्स पहले की बात कर रहा है तो हम इसको पहले तो वर्तमान में लेते आते हैं वर्तमान में लाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा 2x प्लस 3 और x प्लस 3 यह हरसा और स्याम की वर्तमान की आयू हमें पता चल गई, अब आगे देखते हैं, क्या बुला है, 7 वर्स पस्चात, उनकी आयू का योग कितना हो जाता है, 83 वर्स, तो अब इसको 7 वर्स हम आगे बढ़ाते हैं, तो प्लस 7 और करेंगे, तो 2x प्लस 3 प्लस 7 हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा आपका x प् 10 हो जाएगा आपका हर्सा की आयू, और x प्लस 10 हो जाएगा आपके ख्यात, स्याम की आयू, और इनका योग कितना है, 83 वर्स है, तो बस अब इनका योग आप लिख दीजे, क्या होगा 2x प्लस 10 प्लस x प्लस 10 इक्वल टू 83, इसको जोर दीजे, 3x plus 20 इक्वल टू 83, 3x ब बराबर कितना हो जाएगा आपका 21 तो हर्षा की वर्थमान आयू ग्याद कीजिए हर्षा की वर्थमान आयू यह देखिए 2x प्लस 3 है और x बराबर में कितना पता चल गया 21 है तो 21 इंटू 2 कितना करेंगे 42 आ जाएगा आपका प्लस 345 option number 1 हमारा सही हो जाएगा चले अगले question पर चलते हैं देखिए बीडियो को आप इस सवाल को खुद लगाईए और नीचे comment कीजिए बीडियो को पहले pause कर दीजे क्योंकि मैं इसका solution आपको सीधे देदूँगा तो आप अपना answer match करा लिजेगा बीडियो को pause कीजिए सवाल को खुद लगाईए तो देख लिए यही पुत्र की वर्तमान आयो होगी 15 गुडे 2 मतलब 30 option number 1 सही होगा यह पुरा solution है आप इसको देख सकते हैं next question देखिए पहले जैसे question कहें आप simple वैसे कर लिजे पिता पुत्र के वर्तमान उम्र का योग जो है 60 वर्स है तो हम य आगे question पढ़ते हैं एकदम simple 6 वर्स पहले तो 6 वर्स पहले जा रहे हैं उपर के side तो X में से 6 घट जाएगा और Y में से 6 घट जाएगा तो यह 6 वर्स पहले आगे हैं हम पिता की उम्र पुत्र की उम्र के कितनी थी 5 गुनी थी मतलब यह कर रहा है कि पुत्र की उम्र अगर एक थी तो पिता की उम्र कितनी थी 5 गुनी थी मतलब हम इससे एक बात और समझ सकते हैं कि इसमें अगर हम 5 का गुड़ा कर दें तो यह दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे अरे 5 गुनी थी ना आप यह समझें कि एक है और यह 5 है यह 5 जो है एक का 5 गुना है तो अगर इस 1 में हम 5 का गुड़ा कर दे तो ये दोनों बराबर हो जाएगा तो यही तो हमें करना है, simple देखे, अब इसमें हम 5 का गुड़ा कर दे इस 1 में तो ये दोनों बराबर हो जाएगा, तो हम ये ही लिख सकते हैं, क्या x-6 बराबर 5 गुड़े y-6, या x-6 equal to 5y-30 x-5y equal to क्या हो जाएगा minus 24 plus 6 हो जाएगा घटाएंगे तो minus 24 आ जाएगा एक equation एक है और दूसरा equation है x plus y बराबर कितना है 60 यहाँ से जो पहले बताया गया है दोने equation को solve कर देंगे हमारा answer आ जाएगा देखे इसको minus कर देते हैं क्योंकि घटाएंगे यह कड़ गया आपका minus 6y बराबर आपके कितना हो गया 62884 तो y बराबर कितना हो जाएगा आपका 6 से कड़ जाएगा 624, 6 तरिक अठार है 624, minus minus आपस में कड़ गया y equal to कितना है 14 तो 6 वर्स के बाद पुत्र की उम्र होगा पूत्र का उम्र हम क्या माने है y माने है तो y बराबर हमारा कितना आगया 14 आगया तो 6 वर्स बाद पुछा है तो 14 plus 6 कर देंगे कितना answer आजाएगा 20 option number 4 जो हमारा सही हो जाएगा next question देखते हैं देखे जैसे question कर रहा है बोला वैसे आप बस करते जाओ मन में आराम से लग जाएगा अमित है, राकेस है और अनिल है तीन लोग है अब एकदम last से चलेंगे हमेशा जो last में नाम लिखेंगे वहीं से चलेंगे तो question आराम से हो जाता है राकेस अनिल से 3 वर्स छोटा है तो अनिल को अगर एकस मान ले तो राकेस क्या हो जाएगा अब यहाँ पर देखते है अमित जो है राकेस से 5 वर्स पहले जन्म लिया है मिंस 5 वर्स बड़ा है तो यह राकेस है आपका यह 5 वर्स बड़ा होगा तो x-3 प्लस 5 हो जाएगा मतलब यह आगए आपका x-2 अब यदि अमित की वर्तमान आयू 17 वर्स है तो मतलब की x-2 बड़ाबर कितना दे रहा है 17 वर्स तो x बड़ाबर कितना हो गया 15 वर्स तो अनिल की आयू होगी x की value निकल गए कितनी 15 option number 1 जो है हमारा सही हो जाएगा अगली question पर चलते हैं कि बहुत simple question है बस पढ़ते जाए करते जाए राजू ने निश्चे किया कि वो नौकरी पाने के 3 वर्स बात साधी करेगा कच्छा 12 उत्रीर करते समय वो कितना था 17 वर्स तो जब plus 12 पास किया तो कितना था 17 वर्स का था ठीक है कच्छा 12 उत्रीर करने के बाद उसने असना तक की पढ़ाई कि 3 वर्स प्लस 3 कर दीजे कितना आगा आपका 20 फिर PG कोर्स 2 वर्स में पूरा किया तो प्लस 2 कर दीजे 22 PG कोर्स पूरा करने के ठीक एक वर्स बाद उससे नौकरी मिली तो plus 1 कर दीजे 23 और नौकरी मिलने के 3 वर्स बाद वसाधी करेगा तो plus 3 कर दीजे तो कितना हो गया 26 तो हमारा answer क्या हो गया option number 2 आ गया 26 वर्स ये question आप लोगों के लिए अगर ये question जो भी हो जैसा भी हो अगर आप नहीं आए आपको तो आप नीचे comment कीजेगा नहीं आ रहा है अगर आपको आता है तो आप answer comment करेंगे please comment जरूर कीजेगा थोड़ा साफ हमें support कीजे थोड़ा हम आपको support करेंगे वीडियो अगर आपको फसंद आ है तो like, comment, share जरूर कीजेगा ये आपका ही channel है आप जो भी चाहिए यहां पर वह हो गया बस आप नीचे comment करके हम तक आप अपनी बात पहुंचा सकते हैं